वीकेंड का वार में इस बार सल्मान खान के क्या-क्या मुद्दे हो सकते हैं? इस बार किसको फटकार पड़ेगी और किसको शाबाशी मिलेगी? क्या लगता है आपको कि आज जब वीकेंड का वार में हर्ष और भारती पहुंचेंगे? तो क्या होंगे मुद्दे मैं हीना कुमावत टीवी विंड़ो पर आपको बताऊंगी तो कहीं न कहीं अब जिस तरीके से आज वीकेंड का वार में भारती हर्ष और एक सीनियर जनरलिस्ट पहुँच रहे हैं हाला कि फैमिली वीक में सभी जो हैं मस्ती ही कर रहे थे लेकिन इसके बावजूद क्या निम्रित ने जिस तरीके से अपने पापा से बात की ये बात उन पर भारी पढ़ सकती है सल्मान खान जाहिर जी बाते इस बात पर फटकार जरूर लगाएंगे दूसरा मुझे लगता है कि प्रियंका जिस तरीके से अपने भाई को कहती हूई नजर आई कि चल बैट मैं तुझे अब दिखाती हूँ दमाशा तो क्या वो जान मूझ कर क्रियेटेड था सब कुछ सोच समझ कर मुद्दा बनाने के लिए किया गया था क्या फैमिली आई थी उस हपते भी ये लोग अराम से नहीं रह सकते थे शिप की मम्य अर्चना को बोलते हुए भी नजर आई कि आज तो तुमने बिना चिक-चिक की ए खाना बनाया तो कहीं न कहीं अर्चना ने फैमिली वीक में कहीं पर कोई मुद्दा लड़ाई जगड शालीन को जरूर फटकार लगाएंगे कि क्यों टीना से दोस्ती तूटने के बाद कि आप तुम्हें सुंबुल के कंधे का सहारा चाहिए तो ये बात जो है जरूर निकल सकती है शिप ने कैप्टेंसी टास में साजित को जिस तरीके से आगे बढ़ाया क्या उसे शालीन को क्याप्टें बनाना चाहिए था या जो उसकी स्टाटेजी थी कि नहीं साजित को अपने साथ लेके चलता हूँ ताकि और जो अपोनेंटी में यानि कि पर्टन है उनके लोगों को निकालता हूँ क्या ये सही था इस बारे में भी जरूर बात होगी अर्चना की जरूर ता तो आपको क्या लगता है इसके अलावा ऐसा कौन सा मुद्दा है जिस पर बात होनी चाहिए जिस पर सलमान अवाज उठाए जिस पर इनको समझाए ऐसा कौन सा और मुद्दा हो सकता है कमेंट करके जरूर बताएं